दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jass graphics में। आज की हम इस वीडियो में सीखेंगे कि पेप्सी का लोगो कैसे बनाते हैं। Please subscribe my channel अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और नोटिफिकेशन आइकन पे प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक बटन प्रेस करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एल प्रेस करेंगे, ये एलिप्स के लिए शॉर्टकट है। हम साथ में शिफ्ट बटन प्रेस करके रखना है सो that एक सर्कल ड्रा हो। हम फिल को नील करेंगे और इसके स्ट्रोक को हम ब्लैक कलर देंगे। एक बार हम इसकी एक कॉपी करके रख लेंगे जो बाद में हमारे काम आएगी। ये साइड पर रख लिया। अब हमें पेन टूल लेना है। पेन टूल से हम इसके सेंटर से थोड़ा ऊपर से यहाँ एक क्लिक करेंगे और शिफ्ट प्रेस बिल्कुल सामने की डायरेक्शन पे क्लिक करके ऐसे एक शेप ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम सिलेक्शन टूल से, इसके बाद आपको दोबारा से पेन टूल एक्टिवेट करना है और इस जगह क्लिक करना है। नीचे सेंटर से थोड़ा राइट पर क्लिक करेंगे और एक शेप ड्रॉ करेंगे। साथ में अल्ट टूल प्रेस करके रखना है और बिल्कुल लेफ्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम इस पूरे को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम इसे थोड़ा रोटेट करेंगे शिफ्ट 45 के एंगल पे। ठीक, ये हो गया। इसको दोबारा सेलेक्ट करना है। ये थोड़ा ज़्यादा रोटेट हो गया, थोड़ा कम करेंगे, ये इतना काफ़ी है, अब अच्छा लग रहा है। सेलेक्ट करेंगे, शेप बिल्डर टूल पे जाएंगे, शेप जो प्लस का साइन होगा, फिर लेफ़्ट क्लिक करना है माउस से और यहाँ भी लेफ़्ट क्लिक करना है और इस जगह भी लेफ़्ट क्लिक करना है। उसके बाद जो ये सेंटर का पार्ट है हम इसे डिलीट कर देंगे। जो ऊपर का बच गया हम इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ मैंने पहले से दो कलर सेलेक्ट करके रखे हैं। एक आई प्रेस करेंगे, आई के बाद इसके फिल को हम ब्लू कलर देंगे, रेड कलर देंगे। उसके बाद हम नीचे का पोर्शन सेलेक्ट करेंगे, आई प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखिए ये एक शेप बन गई। जो हमने सर्कल पहले कॉपी करके साइड पर रखा था उसे हम दोबारा इसके ऊपर रखेंगे। शिफ्ट और अल्ट दोनों बटन प्रेस करके रखने हैं आपको दोस्तों, और माउस के लेफ्ट बटन से थोड़ा ड्रैग करेंगे और थोड़ा इसका साइज इंक्रीज़ करेंगे। इसके लिए इसके स्ट्रोक का कलर हम ब्लू करेंगे, थोड़ा डार्क ब्लू, और स्ट्रोक का साइज 2 करेंगे। ये देखिए हमारा लोगो तैयार है। इसके बाद हम अपने इसका फॉन्ट रेडी करेंगे। पेप्सी का फॉन्ट है जो कस्टमाइज़ किया हुआ है, हम उसे बिल्कुल हूबहू बनाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम एल कमांड प्रेस करेंगे और एक सर्कल ड्रा करेंगे।
इस सर्कल मैं इसे पहले ब्लैक कलर दूंगा। उसके बाद इसकी जो स्ट्रोक की वैल्यू है हम 18 फिल करेंगे। ठीक, उसके बाद एक लाइन कमांड को सिलेक्ट करना है। लाइन कमांड बिल्कुल इसके सामने से यहाँ से हम लाइन ड्रॉ करके इसे हम इसके साथ अटैच करेंगे। ये होगी P, इसे हम सेलेक्ट करेंगे, इसकी एक कॉपी करेंगे जो दूसरी P आएगी PE। और E के लिए मैं इसके सिर्फ सर्कल को सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद दोबारा पेन टूल सेलेक्ट करना है हमें। पहले हम D select करेंगे, फिर हमें P से पेन टूल सेलेक्ट करेंगे और इस जगह क्लिक करेंगे। उसके बाद इसकी जो शेप बनाएंगे थोड़ी सी हम इस तरह से, ठीक। इसके बाद हम इसके आउटर सर्कल को सिलेक्ट करेंगे और C command press करनी है। C से सीजर ओपन हो जाएगी और इस जगह क्लिक करना है और एक इस जगह क्लिक करना है। ठीक, हम इस पोर्शन को सिलेक्ट करेंगे और डिलीट बटन प्रेस करेंगे। जो ये बाहर की तरफ है ए प्रेस करना है। उसके बाद हम इसे थोड़ा मूव करेंगे, अब अच्छा लग रहा है। ठीक, PEPSI, S के लिए मैं बता दूं, हमें टाइप टूल सेलेक्ट करना है और एक फॉन्ट है सेंचुरी गॉथिक, ये पहले से ही illustrator में मौजूद रहता है। इसको सेलेक्ट करना है और S press करनी है। ये S Pepsi के S की तरह दिखाई नहीं दे रही, इसके लिए हम पहले इसकी वैल्यू, हम इसका साइज़ एक बार बड़ा कर लेते हैं। शिफ्ट और अल्ट दोनों प्रेस करके रखने हैं। इसे थोड़ा बड़ा रखेंगे इसका साइज़। उसके बाद नीचे से ऊपर की तरफ इसे ड्रैग करेंगे इतना, और थोड़ा ऊपर से भी करेंगे, थोड़ा सा और। अभी अच्छा नहीं लगा, हाँ अब अच्छा हो गया। अब ये बिल्कुल पेप्सी के एस की तरह ही लग रहा है। ठीक, अब रहेगी आई। तो आई के लिए पहले हम दोबारा पेन टूल सेलेक्ट करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे नीचे की तरफ। उसके बाद इस लाइन के थोड़ी सी स्ट्रोक इंक्रीज़ किया है मैंने। उसके बाद कीबोर्ड से हमें कंट्रोल वाई प्रेस करना है। क्या प्रेस करना है? Control Y. Control Y press करने के बाद मैं इस तीनों को सिलेक्ट करके इस लाइन के ऊपर लेके आऊँगा।
और यहाँ पे रखेंगे। ठीक, इससे हमें आसानी रहेगी इन सब का साइज़ एक जैसा करने में। नीचे की लाइन को सिलेक्ट करना है, कॉपी करके इस ऊपर भी रखेंगे हम। इसके बाद एस को सिलेक्ट करना है और एस को इन तीनों के थोड़ा सा ऊपर रखूँगा मैं, इस तरह से, थोड़ा सा ऊपर और थोड़ा सा बाहर। कंट्रोल वाई प्रेस करके देखेंगे, ये देखिए ये बिल्कुल हम एक लाइन में है। इसके बाद हम लाइन टूल दोबारा सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके फॉन्ट की वैल्यू बाद में देंगे हम। तो अब कंट्रोल वाई दोबारा प्रेस करेंगे, इसके लिए इसकी वैल्यू देंगे हम 12, सफिशेंट है। एल टूल से दोबारा एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, शिफ्ट प्रेस करके रखना है। ये सर्कल ड्रॉ हो गया, इसका स्ट्रोक ऑफ कर देंगे और फिल की वैल्यू देंगे हम। ठीक, इस सर्कल को इस आई के बिल्कुल ऊपर रखेंगे। इसके बाद इस दोनों लाइंस को हम डिलीट कर देंगे। ये हमारा हो गया पेप्सी का फॉन्ट रेडी। इसे थोड़ा सा मूव करके हम इसका गैप जो है इक्वल कर लेंगे। ये आई के या जो स्ट्रोक की साइज़ है थोड़ा कम लग रहा है अभी मुझे, इसे थोड़ा बड़ा करेंगे। हाँ, और इसके बाद हमें इसका भी साइज़ इंक्रीज़ करना होगा। इतना काफ़ी है। ओके, इसे थोड़ा राइट में करेंगे, ये पीछे रह गया इसका आई, इसे भी थोड़ा राइट में करेंगे। ओके, अब ये एक जैसा हो गया, सुंदर लग रहा है। इस पूरे को सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक के बाद ग्रुप चेक करेंगे एस। ठीक, इसका साइज थोड़ा छोटा करेंगे। जो हमने एक लोगो का आइकन ड्रॉ किया है उसका साइज़ भी हम थोड़ा छोटा करेंगे और इसके हम आगे प्लेस कर देंगे। इस तरह से हम आसानी से पेप्सी का लोगो ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे भी आपको ऐसी ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। Thank you.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.